जहां भगत सिंग को फासी दी गई थी वहाँ पाकिस्ताने खड़ी कर ली है मस्जिद स्वतंत्रता आंदोलन के वक अंग्रेजी हुकूमत ने 30 मार्च 1931 को लाहर सेंट्रल जेल में फासी पर चढ़ा दिया गया था कई साक्षेव में साबित हुआ था कि इस फासी से हिंदुस्तान के युवाओं की खून उबाला दिया था इस फासी से जनमे उनमाद में अंग्रेजों को हिंदुस्तान चोड़ने पर मजबूर किया लाहर सेंट्रल जेल साल 1947 में हिंदुस्तान के आजाध होने और भारत पाकिस्तान की बंटवारे के बाद पाकी सीमा में चली गई लेकिन आजाधी में एक अहम भूमे का अदा करने वाली इस जगय की हालत आज बेहत खराब है इसका खुलासा पत्रकार लेखा कुल दीप सिंग नेयर ने अपनी किताब में किया था कुल दीप नेयर ने शहीद भगत सिंग पर शहीद भगत सिंग, क्रानती के प्रयोग्द माटर भगत सिंग, Experiments in Revolution नाम किताब लिखी है इस किताब की भूमिका में ही उन्होंने यह साफ किया है कि जिस जगैक पर भगत सिंग को फांसी हुई उस जगैक की स्थिती अब क्या है लेखक के अनुसार भगत सिंग, सुखदेव और राजगुरु को जिस जगैक पर फांसी दी गई थी वे जगै अब ध्वस्त हो चुकी है उनकी कोट्रियों की दीवारें ध्वस्त होक कर मैदान का रूप ले चुकी है क्योंकि वहां की व्यवस्ता नहीं चाहती की भगत सिंग की कोई निशानी वहां ठीक स्थित में रहे उनकी कोट्रियों के सामने खड़ी कर दी मस्जिद बसादिया शादमा कलोनी कुलदीप नहयर की किताब के अनुसार अब पाकिस्तान में लहोर सेंटरल जेल के उस स्थान पर अधिकारियों ने शादमा नाम की एक कलोनी बसाने की अनुमती दे दी थी जबकि भगत सिंग्वा उनके दोस्तों को जिन कोट्रियों में रखा गया था उसके सामने एक शानदार मस्जिद के गुमबद खड़े हैं कुलदीप नहयर बताते हैं हम जब यहां पहुँचे तो इस जगये पर कुछ पुलिस हेड़ा क्वार्ट्स बच्चे थे लेकिन कॉलोनी के निर्मान के लिए जेल को गिराया जा रहा था मैंने कुछ शाद्मा के बाशिंदों से पूछा क्या वे भगत सिंग से वाकिफ हैं तो ज्यादतर के पा असपष्ट जानकारी थी जहां भगत सिंग की फांसी का तखता था वहां अब चोहारा बन गया है वहां आती गाडियों के धूल में तखता कब कहां खोग गया किसी को नहीं पढ़ता आजादी के अंदोलन में बस एक पंजाबी मरा था पाकिस्तान में एक बेहत अजीब धारना बना दी गई है कुल दीप ने यह लिखते हैं कि असी के दशक में लाहौर में एक विश्व पंजाबी सम्मेलन आयोजित किया गया है जिस हौल में यह आयोजित किया गया उसमें बस एक तस्वीर भगत सिंग की लगाई गई थी जब कि आज़ादी के आंदोलन में अगणित पंजाबी ने महती भुमिका अदा की थी लेखख के अनुसार जब उन्होंने वहां बस एक तस्वीर लगने का कारण जानना चाहा तो बताया गया कि आज़ादी के आंदोलन में बस एक ہी पंजाबी की जान गई बेहत अजीब कहानी बना दी भगत सिंको भगत सिंको भासी चड़ाने की संबंधित लाहॉर के जिस जगये पर तखता लगा हुआ था एक दफा वहां गोली चली, गोली उस तखते में भी लगी साथ ही उस शक्स को भी गोली लगी जिसने वेह तखता वहां लगाया था सरयोग से वे उसी जगेह पर पहुंच गए जहां भगत सिन की फासी वाला तखता था। जब घोली चली तो वे कसूरी के पिता को लग गई। कसूरी के पिता उन लोगों में से थे जुनों ने वे तखता बनाया और भगत सिन के समर्थक थे। अब ऐसा माना जाता है कि भगत सिन को मानने वालों को खुदा सजा देता है।